दोस्तों, दांतों की सड़न, दांतों में पीलापन या फिर पायरिया जैसे समस्या अगर आपको भी हो रखी है तो आज का ये रेमेडी आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। और दोस्तों, रेमेडी बहुत ही पावरफुल है, जिसे यूज़ करने के बाद आपकी दांतों से जुड़ी जितनी भी समस्या होगी वो पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी और इस रेमेडी को बच्चे से लेकर के बूढ़े सभी लोग यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, इस यूज़फुल रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए लौंग। दोस्तों, लौंग में एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होता है जो कि दांतों की सड़न, कैविटी को दूर करने में बहुत ही ज़्यादा कारगर होता है। साथ ही साथ दोस्तों, सांसों की बदबू को भी पूरी तरीके से ख़त्म कर सकता है। तभी तो दोस्तों आपने देखे होंगे कई लोग अपने मुंह में यानी कि दांतों के बीच में एक लौंग हमेशा ही फंसाए रखते हैं, यानी कि मुँह में हमेशा ही एक लौंग रखा करते हैं, जिससे कि सांसों की जो बदबू है वो लौंग से पूरी तरीके से ख़त्म हो जाता है। तो इस रेमेडी के लिए दोस्तों यहाँ पर हमने सात से आठ लौंगे लिए हैं जो कि हर घर में बहुत ही इजीली मिल जाती है। उसके बाद हमें लेना है एक चम्मच के करीबन अजवाइन। अजवाइन पायरिया जैसे समस्या को पूरी तरीके से ख़त्म कर सकता है, यानी कि दांतों में जो ब्लड आने की समस्या होती है ना, उन्हें पूरी तरीके से ठीक कर सकता है। साथ ही साथ मसूड़ों की सूजन और दांतों के दर्द में बहुत ही राहत मिलता है। दोस्तों, अजवाइन में थाइमोल नामक एक पदार्थ होता है जो कि नेचुरल कीटनाशक है, इसलिए आपकी दांतों की सड़न को भी अजवाइन बहुत ही अच्छी तरीके से ठीक कर देता है। तो यहाँ पर इस रेमेडी में अजवाइन को यूज़ करने से पहले हाथों की मदद से इस तरह से क्रश ज़रूर कर लीजिएगा। और दोस्तों, अब हमें इन दोनों चीज़ों को अच्छे से गर्म करना है। तो इसे गर्म करने के लिए यहाँ पर हम मिट्टी के दिए के इस्तेमाल करेंगे। दोस्तों, मिट्टी के दिए हर घर में होता है, चाहे आपके पास पुराना दिए हैं, नया दिए हैं, जैसे भी दिए हैं आप उसे ले लीजिए। और लौंग और अजवाइन को इस तरह से मिट्टी के दिए में रखने के बाद इसे हमें अच्छी तरीके से भून लेना है। दोस्तों, रेमेडी बहुत ही पावरफुल है, इसे आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। तो इसलिए आप वीडियो को ध्यान से देखें, सारी चीज़ें, सारी प्रोसेस आपको इसी तरह से करना है। जैसे मैं बताते जा रही हूँ आपको भी इसी तरह से करनी है, वरना आपको बिल्कुल भी अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो अब हम क्या करेंगे, इन दोनों चीज़ों को मिट्टी के दिए में रखने के बाद गैस के फ्लेम को एकदम से लो में रख करके बहुत ही अच्छी तरीके से इसे भून लेंगे। इसे हम तब तक भूनेंगे जब तक कि ना लौंग के कलर चेंज हो जाए, लौंग में से हल्के से धुआं ना निकल आए और अजवाइन चटक ना जाए। तो दोस्तों, इस तरह से इन्हें भूनने से मिट्टी के दिए के जो गुडनेस है वो अजवाइन और लौंग में आ जाएंगे, जो कि आपके दांतों से जुड़ी हर तरीके की समस्या को पूरी तरीके से ख़त्म करने में बहुत ही ज़्यादा कारगर होगा। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, इसे भूनते टाइम चम्मच की मदद से इस तरह से अच्छे से चलाते हुए इसे भून लीजिएगा, ताकि तले से बिल्कुल जले ना, या फिर एक साइड से ये भुने और दूसरे साइड से ना भुने, ऐसा ना हो, इसलिए आप चम्मच की मदद से चलाते हुए इसे भून लीजिएगा। तो जैसे कि दोस्तों आप देख ही सकते हैं, लौंग के कलर चेंज हो चुका है, लौंग में से धुआं भी आ चुका है और साथ ही साथ अजवाइन भी चटक चुका है। तो इस टाइम अब हम गैस को बंद कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और बताती हूँ, अजवाइन को गर्म करने के बाद जली हुई अजवाइन का धुआं अगर आप दांत में बीच बीच में दिखाते हो, इससे आपकी दांत बहुत ही मजबूत हो जाता है और दांत दर्द से भी राहत मिलता है। तो जब ये भुन जाए अब हमें इसे कूट लेना है, यानी कि अब हमें इसे पीस लेना है। तो इसे जब आप पीसेंगे ना तो ये हल्के से गर्म रखिएगा, तो हल्के से गर्म रहते हुए इसे पीसिएगा तो अच्छी तरीके से ये पीस जाता है। अदरवाइज़ ये अगर पूरी तरीके से ठंडा हो जाए उसके बाद जब आप पीसेंगे ना तो अच्छे से नहीं पीसेगा। अजवाइन और लौंग जैसे कि अच्छे से भुन चुका है तो हल्का सा गर्म रहते हुए ही इस तरह से कूटेंगे तो अच्छी तरीके से इसका पाउडर बनके तैयार हो जाएगा। और देखिए कितनी अच्छी बात है, इसे इकट्ठी एक महीने के लिए बना करके आप स्टोर करके रख सकते हैं, यानी कि इसे डेली डेली बनाने की झंझट भी नहीं होगी। तो यहाँ पर जितना क्वांटिटी में मैं बनाई ना, आप देख रहे हो ना, ये मेरा आराम से एक महीना चल जाएगा, उससे ज़्यादा ही चलेगा। तो इसलिए इसे किसी भी एयरटाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लीजिए। यकीन मानिए दोस्तों, ये पाउडर इतना पावरफुल है, जो लोग काफ़ी सालों से अपने दांतों से जुड़ी काफ़ी तरीके की समस्या से जूझ रहे हैं, चाहे दांतों की सड़न हो, दांतों में दर्द हो, पायरिया हो, मसूड़ों की प्रॉब्लम हो, किसी भी तरीके की प्रॉब्लम हो, उसके लिए ये पाउडर रामबाण है। तो दोस्तों आप क्या करेंगे, ब्रश करने से पहले थोड़ा सा पाउडर निकालेंगे और उसके बाद उसके साथ आप मिक्स करेंगे नींबू। दोस्तों नींबू में होता है भरपूर मात्रा में विटामिन सी, जो कि बहुत बढ़िया सा क्लीनर होता है। आपकी दांतों में अगर पीलापन होगा या फिर दोस्तों पान गुटके की जिद्दी दाग को रिमूव करने में बहुत ही ज़्यादा कारगर होगा। तो यहाँ पर नींबू का हम चंद बूंदे ही यूज़ करेंगे, ज़्यादा नींबू यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। और उसके बाद हम लेंगे थोड़ा सा नमक, जो कि बहुत ही बढ़िया सा क्लीनर होता है। दांतों में जमी हुई मैल गंदगी को बहुत ही बढ़िया तरीके से साफ करता है। सालों पुरानी जमी हुई मैल या फिर गंदगी को बहुत ही बढ़िया तरीके से नमक काट देता है। साथ ही साथ दोस्तों नमक दांतों की सड़न यानी कि दांतों में लगी हुई कीड़ों को पूरी तरीके से ख़त्म कर देता है। तो यहाँ पर दोस्तों नमक हम थोड़ा सा डालेंगे और नमक डालने के बाद अच्छी तरीके से नमक को मिक्स कर लेंगे। नमक मिक्स करने के बाद यहाँ पर आप लीजिएगा पेस्ट। जो भी पेस्ट आप डेली यूज़ करते हो, चाहे तो आप कोलगेट पाउडर भी ले सकते हो, जेल पेस्ट ले सकते हो, मतलब जिस पेस्ट का यूज़ लेकर के आप डेली दांत मांजते हो बस वही पेस्ट आपको लेना है। और पेस्ट आप थोड़ा सा लीजिएगा। पेस्ट लेने के बाद अच्छी तरीके से इस मिक्सचर के साथ अच्छे से मिक्स कर लीजिएगा अच्छे से, ठीक है। मिक्स करने के बाद ये रेमेडी पूरी तरीके से बनके तैयार हो जाएगा। और दोस्तों इस रेमेडी के लिए हमारा एक भी पैसा खर्च नहीं होता है। जितने भी चीज़ें हम यूज़ की हैं सारी चीज़ें हमारी रसोई से मिल जाता है। आमतौर में दोस्तों जब हमारे दांतों में कोई समस्या होती है, चाहे दांतों में दर्द हो या फिर मसूड़ों की सूजन, पायरिया या फिर दांतों की पीलापन, दांतों की गंदगी को साफ करने के लिए हम डेंटिस्ट के पास जाते हैं।
स्केलिंग कराते हैं, पेन किलर खाते हैं, लेकिन दोस्तों इससे क्या होता है, कुछ दिन तो ठीक रहता है लेकिन वापस से फिर से वही समस्या होने लगता है। तो इससे अच्छा है आप होम रेमेडी को यूज़ क्या कीजिए। तो इसलिए दोस्तों इस रेमेडी को अगर आप रेगुलर यूज़ करते हैं तो दांतों से जुड़ी जितने भी समस्या होगी वो पूरी तरीके से जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो दोस्तों आपको क्या करना है, इस रेमेडी को इस तरह से तैयार कर लेना है और ब्रश में लगा लेना है और ये जो बची पाउडर है इसे आप इकट्ठी बना करके आप कंटेनर में रख लीजिए और जब भी आपको ब्रश करनी है उससे पहले इस तरह से पाउडर को ले लीजिए, फटाफट से बना के आप ब्रश कीजिए। तो दोस्तों सुबह शाम दोनों टाइम आपको ब्रश करना है इसी रेमेडी को यूज़ में लेकर के। तो दोस्तों ब्रश करते टाइम आप चारों ओर अच्छी तरीके से रब करते हुए ब्रश करेंगे, यानी कि कोई भी जगह छूटना नहीं चाहिए, इससे कि आपकी दांतों की सफाई अच्छी तरीके से होगा। अगर दोस्तों आपको मसूड़ों में सूजन है या फिर दांतों में दर्द है तो आप ब्रश की जगह फिंगर का यूज़ भी कर सकते हो। और ब्रश करने के बाद मुंह को सादा पानी से कुल्ला करके धो लीजिएगा। और दोस्तों मेरे पास कुछ कमेंट आया था कि बच्चों के दांतों में सड़न या कैविटी लग जाए तो इसके लिए आप कुछ बताएं। तो दोस्तों इसके लिए भी आप इस रेमेडी को अप्लाई बच्चों पर भी करवा सकते हैं। ये पूरी तरीके से सेफ है, यानी कि बच्चों से लेकर के बूढ़े सभी लोग इस रेमेडी को यूज़ कर सकते हैं और बच्चे भी सुबह शाम दोनों टाइम इस रेमेडी का यूज़ लेकर के ब्रश करेंगे और इसका टेस्ट भी अच्छा है, इसलिए बच्चे भी बड़े मज़े से ब्रश कर लेते हैं। साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को दिखाएंगे ना तो वो और भी इंटरेस्ट से ब्रश कर लेंगे। होता क्या है, बच्चे ढंग से ब्रश करता नहीं है, इसलिए क्या होता है कि दांतों में गंदगी यानी कि खाने पीने के टुकड़े फंसे हुए होते हैं और उसी से दांतों में कैविटी या फिर दांतों में सड़न लग जाता है। लेकिन दोस्तों इस रेमेडी से बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा, यानी कि दांतों की सड़न और दांतों की जो कीड़े होंगे ना वो पूरी तरीके से इस रेमेडी की मदद से ख़त्म हो जाएंगे। तो चलिए आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड करती हूँ। रेमेडी बहुत ही पावरफुल, बहुत ही यूज़फुल है, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि दांतों से जुड़ी काफ़ी तरह की समस्या से काफ़ी लोग जूझते हैं, तो उन्हें भी हेल्प मिल जाएगा। साथ ही साथ आप मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं मुझे कमेंट के थ्रू ज़रूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends.